पुष्पा पुष्पा राज यह वाट तक गेदल है पुष्पा राज चुकेंगा नहीं पुष्पा नाम सुनकर फ्लावर समझे क्या फायर है मैं बोल रहे हैं तो कोई एक्टर के किरदार की नकल कर रहा है मतलब फिल्म का खुमार लोगों के सीर पर चड़कर बोल रहा है इसमें वो अपने हाथ को अपने टोटी के नीचे रखते है और रोब दिखाते है लेकिन क्या आप जानते है कि आलो आरजुन के पहले दनुष्पी हिरोईन साइप पलवी ने भी यही जेस्टर को अपने फिल्म में किया था जिस पर किसी का ध्यान नहीं गया दरसर आलो आरजुन ने फिल्म पुष्पा के प्रमोशन के दवरान इस जेस्टर के पिछी की काहनी भी बताई थी उन्होंने कहा था कि किसी फिल्म के गाने के सीन में उन्होंने ऐसा एक स्टेप देखा था जिसे डारेक्टर सुकुमार ने देख लिया था और उन्हें इतना पसन आया था कि उन्होंने इसे अपनी अगली फिल्म में इस्तेमाल करने की बाद भी की थी बाद में ये स्टाइल पॉपुलर हो गया यहां दोस्तो साई पल्वी ने रावडी बेबी गाने में इस जेस्टर को किया था इस गाने में उन्होंने उनके साथ धनुश नजर आये थे गाना तो फिल्म मारी टू का था जो की काफी फेमस हुआ था इसकी भी डास मूँ खुब चर्चे में रहे थे ये गाना नवेंबर 2018 में रिलीज हुआ था तो इससे ये तो साफ़य की पुश्पा का ये स्टेप चार सार पुराना है और जिसे अभी 2022 में काफी लोग प्रियता मिली वेल दोस्तों क्या आपको ये बात मालुम थी पहले से या नहीं हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताए और वीडियो पसना है तिस वीडियो को लाइक और जाद जाद शेयर ज़रूर करें